Hello everyone, so welcome back to Theta Gainers again. और आज हमने बहुत अच्छी ट्रेडिंग की। कल जो हमने वीडियो बनाया था बिल्कुल उसी के बेसिस पे मार्केट ने मूव किया। इवन हमें बहुत अच्छी ट्रेड्स भी आज मिली। मैंने बिगिनिंग में ही बिल्कुल आपको एक रेंज शेयर कर दी थी, जिस रेंज के अपर साइड में ब्रेकआउट होते ही हमें एक बहुत अच्छा ट्रेंडिंग मूव मिला। ऑफकोर्स अगर आपने बहुत आउट ऑफ द मनी से पी बेचा होगा तो आई डोंट थिंक सो आपको बहुत प्रॉफिट मिला, बट मे बी 60-70 पॉइंट्स तो कहीं नहीं गए। आप अगर एट द मनी में हुए होंगे या फिर इन द मनी में तो आपके पास बहुत अच्छा प्रॉफिट रहा होगा। बट ट्रेंड आज बहुत क्लीन था। निफ्टी पहले से बहुत ट्रेंडी था, बट बैंक निफ्टी ने क्या किया, बैंक निफ्टी ने लास्ट में ट्रेंड पकड़ा और लास्ट में आपको बहुत अच्छा ट्रेंड देखने को मिला। मार्केट वापस से नियर टू 44,000 जो बहुत टाइम से रेजिस्टेंस बना हुआ है उसी एरिया के पास आके मार्केट ने क्लोज कर दिया है और मार्केट ने सस्टेन किया है। मार्केट लास्ट मिनट पे डाउन साइड में नहीं आई, तो इसका मतलब कि जितने भी बायर्स थे वो एंड तक मार्केट को लेके गए और प्रॉफिट बुकिंग कुछ खास ज़्यादा नहीं आई है। इसका मतलब मंडे के लिए भी मार्केट में क्या है, होल्डिंग्स है। तो इसके लिए हम अब जो हमारी आज की जो स्ट्रेटजी होगी कि नेक्स्ट वीक मंडे को मार्केट कहाँ खुल सकता है और क्या ट्रेडिंग हो सकती है वो और क्लियर हो जाएगी, हमें कुछ ज़्यादा परेशान नहीं होना पड़ेगा। ठीक है, तो चलो अभी यहाँ पे देखो चार्ट में देखते हैं। आप सबसे पहले देखो कि टेलीग्राम पे मैंने आज क्या किया था, मैंने एक रेंज आपको भेजी थी। देखो एक ये रेंज भेजी थी मैंने 1040 के आसपास, बाई और सेल। देखो सेल का कुछ ऑप्शन बना नहीं, जो बाई का ऑप्शन है ना मार्केट ने बिगनिंग में ही यहीं पे ब्रेक कर दिया। ये देखो ये एरिया रहा, आपको दिख रहा है, यहाँ पे मार्केट ने ब्रेक कर दिया। मैंने सिर्फ एक कैंडल का वेट करने के बाद सेल किया। मैं चाहता था कि ये जो डोजी बनी है छोटी सी, इसको ब्रेक करे और फिर उसके बाद सेल आए। तो यहाँ पे बाई आया, तो उसके बाद जब एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनी उसके बाद मार्केट वन साइडेड में ऊपर की तरफ ही गई। ठीक है, मेरे पास भी एट द मनी का पुट था तो it was not very much decay, maybe 70-80 points का था। पर आज सबने अच्छा पैसा बनाया। आज अगर कोई बोलेगा कि आज पैसे नहीं बने तो वो तो मतलब उसने खुद कुछ गलती की। मार्केट ने आपको कुछ भी गलती नहीं करने दी, मार्केट एकदम परफेक्ट थी। बिल्कुल एक टिपिकल नैरो रेंज मार्केट होती है। नैरो रेंज में क्या होता है, पहली कैंडल के बिटवीन ही मार्केट चलती है 2 घंटे, फिर उसके बाद अपर साइड में ब्रेकआउट करती है, डाउन साइड में ब्रेकआउट करती है, एंड देन ट्रेंडी हो जाती है। तो बिल्कुल वही मार्केट था। आप देखोगे मार्केट को ये फोर्टी वन था, फोर्टी फोर थाउजेंड वन हंड्रेड या 44,000 वाला एरिया है जहाँ पे मार्केट आके रुक चुकी है। ये ऑलमोस्ट मार्केट ने 1 2 3 4 5 एंड 6 छठवीं बार मार्केट यहाँ पे आके टच कर रहा है। और अब देखते हैं, देखो जितनी बार ये टच करेगा ना उतनी बार ये वीक होता चला जा रहा है। और मार्केट अगर इसमें अब ब्रेक करेगी तो हमें उसी हिसाब से एक अच्छा टारगेट मिल सकता है। ठीक है, चलो अब थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं कि अब कल के लिए क्या। देखो कल का मतलब मेरे लिए मंडे से है। ठीक है, मंडे के लिए क्या, मंडे के लिए आप देखो बहुत अच्छी मार्केट है यहाँ पे। सिर्फ आपको ये देखना है कि मार्केट ने पॉज लेके कहाँ से स्टार्ट किया। तो सबसे पहले ना मैं जो सिनेरियो डिस्कस करने वाला हूँ वो है अपने गैप्स का। देखो आप यहाँ से देखोगे कि मार्केट डाउन साइड में है, ये इस जगह से पिकअप पकड़ा है मार्केट ने। ठीक है, इस जगह से जो थोड़े स्मार्ट लोग होंगे वो यहाँ पे एंटर किए, कुछ लोग यहाँ ब्रेकआउट में एंटर किए। ये दोनों की एंट्री पॉइंट से मार्केट बहुत ऊपर है। तो इसका मतलब ये है कि अगर मैं सोचूं कि मार्केट यहाँ 44,300, four two hundred, तीन सौ पॉइंट गैप अप खुलता है तो most probably market sell off होगा या फिर फर्स्ट हाफ में प्रॉफिट बुकिंग आएगी। मतलब मार्केट कैसा हो सकता है, मार्केट फर्स्ट हाफ में ऐसे नीचे की तरफ आएगा एंड then time pass और 12 बजे फिर से कंटिन्यू कर जाएगा अपना जो उसका ट्रेंड है already running, that is bullish, ठीक है। तो अगर मार्केट गैप अप खुली तो मैं सिंपली यहाँ पे सेलिंग के लिए सोचूंगा फर्स्ट हाफ में, शायद ट्रेड ना भी लूँ, ठीक है, जो सेलिंग वाली ट्रेड है ना लूँ, एंड then यहाँ पे 11-12 बजे के बाद मार्केट अगर ऊपर को गई तो ये एरिया में मैं ट्रेड लूंगा, जो कि एक बहुत अच्छी ट्रेड यहाँ पे बनेगी, ठीक है। आप दोनों ट्रेड ले सकते हो, मार्केट वी शेप दिखा सकता है अगर गैप अप खुला तो, ठीक है। अगर मार्केट गैप डाउन खुला, अगर मार्केट गैप डाउन खुला और forty three seven fifty, forty three seven fifty near open हुआ, तो इसका मतलब है कि दो सौ ढाई सौ पॉइंट अगर डाउन मूव करता है या गैप डाउन खुलता है तो ये जो बेचारे यहाँ पे बायर्स थे ना, इन सबको पैनिक में अपनी ट्रेड निकालनी पड़ेगी। इन सब की ट्रेड में कुछ भी खास प्रॉफिट नहीं हो रहा होगा और ये लॉस में भी जा सकते हैं। तो जैसे ये जरा से भी लॉस में गए ना, तो ये लोग अपनी जो ट्रेड होगी उसको क्लोज करने का ट्राई करेंगे और मार्केट उसके बाद धड़ाम से गिर जाएगी, ठीक है। तो बस हमें यही मनाना है कि अगर ये जो बुलिश मार्केट आज थी, अगर इसको मंडे को बिल्कुल इसी वे में खुलना है या इसी ट्रेंड के साथ खुलना है तो मार्केट को गैप डाउन नहीं होना चाहिए, क्योंकि मार्केट अगर गैप डाउन हुई ना तो उसके बाद सारे बुल्स की सिट्टी पिट्टी गुल, ठीक है। अब देखते हैं फ्लैट। फ्लैट का मतलब मेरा है from here to here, this is a flat area मेरे हिसाब से, ठीक है। फ्लैट एरिया का अगर मैं रेंज आपको राइट डाउन करना चाहूँ तो मेरे हिसाब से flat area range is basically forty four one hundred and forty three nine hundred, ठीक है। ये जो 200 पॉइंट है ना, अगर मार्केट इनके बीच में ओपन होती है तो ये पूरा साइडवेज एरिया है। सबसे अच्छी ट्रेड बनेगी वो होगी अपर साइड में ब्रेकआउट। तो साइडवेज मतलब इन दोनों के बिटवीन मार्केट अगर खुली that will be a flat market. Flat market अगर ओपन होकर ऊपर की तरफ गई तो मैं एक बहुत अच्छी ट्रेड लूंगा, यहाँ पे बाइंग का परफेक्ट सिनेरियो है। अगर फ्लैट खुलने के मार्केट नीचे की तरफ आई तो मार्केट फंस जाएगी, ठीक है। तो फ्लैट खुल के नीचे की तरफ अगर मार्केट आई तो फिर हम एक अच्छी ट्रेड मुझे नहीं लगता हमें मिलेगी, क्योंकि मार्केट में फिर यहाँ से बायर्स हैं वो बार बार ट्राई करेंगे नीचे आने के बाद ऊपर खींचने की, तो आपको डाउन साइड की ट्रेंड वाला ट्रेड मिलना आसान नहीं है अगर मार्केट फ्लैट खुली। गैप डाउन खुली तो प्योरली सेल है, पर अगर फ्लैट खुली तो नीचे की तरफ की ट्रेड मैं नहीं लूंगा। अगर कुछ और भी हुआ तो मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, बट ये तीन सिनेरियो हैं जो मैं मंडे के दिन बैंक निफ्टी में देख रहा हूँ, ठीक है। आपको यहाँ पे देखो टेलीग्राम पे मैंने आज बिल्कुल broke above my view remain sideways to bullish, sideways to bullish का मैंने 11-12 बजे दे दिया था। 12 बजे के बाद मार्केट ने काफ़ी अच्छा मूव किया, आप देखते हो यहाँ 12 बजे ये देखो ब्रेकआउट, इसी जगह पे मैंने आपको यहाँ पे टेलीग्राम पे शेयर किया था। तो अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हो and you are doing intraday तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल सकती है टेलीग्राम पे। आप यहाँ पे Theta Gainers को सब्सक्राइब कर सकते हो। आपको लगभग 111 के ऑलमोस्ट 1,11,000 लोग हैं, यही अपना channel है, दूसरा कोई channel नहीं, आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। आपको कुछ भी नहीं, आपको यहाँ पे बिल्कुल ईजिली सारा ईजी लैंग्वेज में आपको सारी चीज़ यहाँ पे देखने को मिलती हैं। If you are intraday, positional trader मैं अभी शेयर नहीं करता हूँ क्योंकि बहुत हौच पौच हो जाती है, लोगों को समझ नहीं आता है, ठीक है।
अब यहाँ पे हम देखते हैं कि इसके बाद इसके बाद अगर मंडे के दिन बैंक निफ्टी में ये सारा कुछ हो गया है तो हम निफ्टी में क्या सोच सकते हैं। देखो निफ्टी में अगर मैं देखूं, निफ्टी आज बैंक निफ्टी से कहीं ज़्यादा ट्रेंडी था, कहीं ज़्यादा ट्रेंडी मतलब काफ़ी अच्छा मूव निफ्टी का था। निफ्टी ने कहीं पे भी ब्रेक नहीं लिया, इवन साइडवेज भी नहीं हुई, मॉर्निंग से मार्केट में मूवमेंट था। तो आप यहाँ पे देखोगे जो पिछले दिन का मूवमेंट, ये वाला मूवमेंट आपको दिख रहा है, इसी के ऊपर मार्केट खुली। पहली कैंडल पंद्रह मिनट की जो थी उसको ब्रेकआउट किया एंड then सिर्फ ब्रेकआउट ही करता रहा, ब्रेकआउट ही चलता रहा मार्केट में। मार्केट एटीन थ्री फोर्टी से लेके सीधे एटीन फोर एट्टी या फाइव हंड्रेड पे आके क्लोज कर दिया मार्केट ने। अब यहाँ पे अगर मैं आपको डेली में दिखाऊं तो और थोड़ा क्लियर दिखेगा। डेली में अगर आप निफ्टी को देखोगे, निफ्टी ने ब्रेकआउट दे दिया एक्चुअली में। ये देखो निफ्टी ने काफ़ी टाइम तक टाइम पास किया, ऑलमोस्ट यहाँ पे बीस दिन गुजर गए ट्रेडिंग डे, ठीक है। अब जाके उसने ब्रेकआउट किया है, तो कई लोगों ने यहाँ पे ये नीचे का एसएल लगा के अब इसको बाई कर लिया होगा। तो अब एक बात समझ लो आप, जब तक मार्केट एटीन टू ट्वेंटी के ऊपर है Nifty is bullish. This is clear language में आपको बोल रहा हूँ, एटीन टू ट्वेंटी के ऊपर जब तक मार्केट है मार्केट इज बुलिश, क्योंकि इसी जगह पे लोगों के एसएल होंगे जो बुलिश हैं। तो अगर ये एसएल जाएंगे तभी बुलिशनेस जाएगी। तो सिंपली आप समझ लो नेक्स्ट वीक या उसके अगले वीक के लिए भी ये हमारा शॉर्ट टर्म एसएल है, eighteen to twenty will be our short term SL, ठीक है, ओके। अब ये बुलिश हो गई है प्योरली, तो आप बस इतना समझ लो कि आपको जस्ट एक पुल बैक की नीड है टू एंटर दिस, ठीक है। तो पंद्रह मिनट के चार्ट में हम जाते हैं और इसको एनालाइज करते हैं। एनालाइज करने के लिए आप देखोगे जो यहाँ पे बेस पॉइंट मुझे दिख रहा है, that base point is simply at around eighteen four twenty, ठीक है। तो अब देखते हैं कि मार्केट अगर देखो, मार्केट अगर ये फोर ट्वेंटी से लेके इन बिटवीन इस एरिया में ओपन होती है, इस एरिया में, तो मैं सिर्फ एक ही प्राइस एक्शन सर्च करूंगा, that is this, okay, range breakout जो अपना नॉर्मल अपना ब्रेकआउट सिनेरियो होता है, मैं इसी को सर्च करूंगा और इसी प्राइस एक्शन के थ्रू मैं निफ्टी में ट्रेड लूंगा जब तक निफ्टी एटीन फोर ट्वेंटी के ऊपर है। एटीन फोर ट्वेंटी के ऊपर आपको सिर्फ बुलिश ट्रेड्स को खोजना है, खोजना मतलब प्राइस एक्शन को देखना है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि अगर गलती से मार्केट गैप अप खुल गया तो क्या होगा। अब देखो गैप अप खुलना ही जस्ट मेरा एक डर है, बस वही एक दिक्कत की बात है। क्यों? क्योंकि देखो मार्केट लगभग एटीन टू ट्वेंटी से लगातार एटीन फाइव हंड्रेड ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड पॉइंट्स उसने दो दिन में कवर कर लिए। अगर ये और सौ डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर खुल गया तो ये सारे लोग बुकिंग स्टार्ट कर देंगे। तो अगर प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो आपको सेम फर्स्ट हाफ में आपको डाउन डाउन देखने को मिल सकता है, मार्केट में निफ्टी गिर सकती है, आपको प्रॉब्लम आएगी। तो गैप अप हो तो अपनी ट्रेड को बुक कर लेना अगर आप बुलिश थे ऑलरेडी या फिर होल्ड करे गए हो, अदरवाइज गैप अप पे नई ट्रेड मत लेना, ठीक है। तो गैप अप पे सेलिंग सिनेरियो, फ्लैट खुलने पे बाइंग सिनेरियो, एंड थोड़ा सा अगर गैप डाउन भी खुलता है बट इट्स अबव एटीन फोर ट्वेंटी, तब भी आपको प्राइस एक्शन देख के बाइंग ही करनी है। Below eighteen four twenty gap down will be a sell off, Below 18420 gap down will be a sell off and I think इतना ही एनालिसिस काफ़ी है मंडे के लिए। Monday will be very clean, Monday को आपको कोई खास प्रॉब्लम नहीं आने वाली, मैं आपको बता रहा हूँ। बस आप ध्यान देना कि यहाँ पे टेलीग्राम पे आप देख रहे हो कि मैं क्या मैसेज कर रहा हूँ, क्या रेंज चल रही है। बस मंडे को कोई प्रॉब्लम नहीं है कि Monday will be very good to trade, ठीक है। कई सारे लोग बुलिश व्यू लेके गए होंगे, अगर गैप डाउन खुला अच्छी ट्रेड मिलेगी, फ्लैट खुला तो अच्छी ट्रेड मिलेगी, सिर्फ गैप अप ही आपकी ट्रेड खराब कर सकता है। तो जस्ट थिंक कि गैप अप हुआ तो सेलिंग आने वाली है, उसको माइंड में बैठा के चलो। मैं माइंड में बैठा के चल रहा हूँ कि गैप अप मतलब फर्स्ट हाफ में सेलिंग, ओके। तो हमने दोनों यहाँ पे चीज़ें कवर कर ली हैं। मंडे के दिन मैं फिन निफ्टी को भी कवर करूंगा क्योंकि फिन निफ्टी की नेक्स्ट डे एक्सपायरी होगी, ठीक है। तो जो लोग अभी नए हैं और फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप Theta Gainers को YouTube पर सब्सक्राइब कर सकते हो, आप लाइक कर सकते हो। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप उसको कमेंट करो, ठीक है। अगर आपका कोई दोस्त ऑप्शन सेलिंग सीख रहा है और फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा है तो आप उसको रेफर कर सकते हो, ठीक है। चलो टाटा बाय बाय, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Bye bye, thank you.